असलाम अरेकम रह्मत अल्हीं बरक्वात्यों तुड़ी आहिना नारा टीचर चस्कासलू डिलिवेरिंगे लेक्चर फर क्लास 10th सब्जेक्ट इस इंग्लीश एंड टॉपिक इस दे नेकलिस प्यारे बच्चो दे नेकलिस का पहला पार्ट जो है मैंने आपको परसु समझाय पिछले टॉपिक में एक लेक्चर दिया है मैंने इसका तो हमने कहां तक पढ़ा था मैंने इसको समराइज किया है अपने नोट बुक पे तो मैं वही समरी आपको इसकी पढ़ा रही हो तो यहां तक हमने पढ़ा था कि यह जो उसके पास जुएलरी नहीं थी no has no jewelers then so Mr. Loosel suggested she go and see her friend Ma'am Forrester a rich woman who can probably tend her something Mathilda goes to see Ma'am Forrester and she is in luck Mathilda is able to borrow a gorgeous diamond necklace Mr. Loosel जो उसका husband था उसने उसको suggest के कि आप अपनी friend के पास जो जिसका नाम था Ma'am Forrester जो बहुत ज़्यादा रिश्ट थी वो आपकी कुछ हेलफ कर सकती है क्योंकि मेरे पास इते पैसे नहीं कि मैं आपको जवालरी दे दूँगा तो Mathilda ने वही माना उसकी बात और वो चले गए अपनी friend के पास और उसने वहां से एक diamond का necklace लाया तो जब इसको वहां पार्टी में जाना था तो यह बहुत ही खुश थी और सबने इसको वहां पर पसंद भी किया Mathilda suddenly dashes outside to avoid being seen in her shabby coat she and her husband catch a cab and head home अब वो वहां से वापस निकले और कैबली और गर पोंचे दोनों मियां भी वी but once back at home Mathilda makes a horrifying discovery the diamond necklace is gone जो ही वो गर पोंचे Mathilda ने देखा कि उसके गले में वो necklace नहीं था Mr. and Mrs. Rosal spends all the next day and even the next week searching the street for the necklace but finds nothing so they decided to buy a new necklace तो इन दोनों मियां भी वी ने बहाँ देर तक उस नेकलस को डूनने की कोशिश की मगर वो नहीं मगर उनको वो नहीं मिला कहीं हफ़तों तक उन्होंने डूनने डूनने लेकिन उनको नहीं मिला तो अब उन्होंने डूसरा लेंगे तो यह जेवर के दूकानों पे जो है गहें मगर इन लास्टी इन उन्होंने एक दूकान पे वैसा नेकलस पाया लेकिन वो थर्टी सिक्स थाउसंट फ्रेंक्स का था मगर उस से कम पैसे इसके पास टोटल जमा थे तो मिस्टर लोजल गोज मैसूली इंटो देबिट इन बाइस देन नेकलस अन्होंने लिया कर जा लिया इस नेकलस के लिया और नेकलस खरीदा और नेकलस वापस दिया एम फोरिस्टर को जिसको पता ही नहीं चला कि ये दूसरा है मगर इस से इन्होंने इस नेकलस की वज़ा से जो इनको खरीदना पड़ा इसकी वज़ा से ये बिल्कुल टुर्टी में चले गए दस यर्स तक दे लूज दियर हाउस दियर मेर दियर कमफर्टेबल लाइब्स तोप इट मेथिल्डा लोज़ इस हर गुड़ लोग्स अनुने सब कुछ अपना मकान अपने नोकर ये कंफर्टेबल जो लाइफ स्टाइल उनका था सब कुछ और साथ साथ जो मिस्स मेथिल्डा थी उसकी खूबसूरती भी चले गी दी हैट अट वरी डिफिकल लाइब् दोनों काम करने लगे मिस्स लूजल जो थी वो गर का काम करने लगे उसके हस्बंड ओर टाइम करने लगे अफ्टर तैन यर्स अल्ड़ जो फाइनली पेड और मेथिल्डा इस आउट फूर है लिटल बिट शॉपिग तो दस साल के बाद जब थोड़ा सा उनको रिलीफ मि पेड़ और मेथल्ड़ जाइनली तो इसको महां पे एम फॉरस्टर देखी वैसी कूब सुरुद वरसी अमीर तो अब यह जो मिस्स लूजल थी उसने सोचा कि अब तो कर्जा सब कुछ उदर गया है अब में यह स्टोरी एम फॉरस्टर को सुना ओंगे मेरे प्यारे बचो इस लेसन का जो थीम है वो यह है कि कभी इनसान अपने हस्यत से आगे नहीं बढ़ना चाहिए आपके पास जितनी हस्यत है उसी में आफ खुश रहो जितना आपको अल्ला ने दिया है उसी में आफ खुश रहो अपने यह पाउं उतनी फैलाने चाहिए जितनी चदर हो उससे आगे मर जाओ क्योंकि जब भी आप ऐसा कुछ करते हो तो आप हमेशा लास में हो जाते हो आज के डे इतना ही काफी थेंक यू, बाई